हेलो एवरीवन, मैं हूँ Rumi, welcome to my channel. Friends, गोभी मटर तो हम सभी खाते हैं, लेकिन आज मैं आपके लिए गोभी मटर की एक बिल्कुल नई रेसिपी लाई हूँ। जब भी मैं इसे घर पे बनाती हूँ तो सबको बहुत पसंद आती है, इसलिए मैंने सोचा कि ना आपके साथ भी ये रेसिपी शेयर करूँ। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। मैं 400 ग्राम फूल गोभी को ऐसे बड़े टुकड़े में काट लिया है, फिर मैं इसे नमक वाले पानी में तीन मिनट तक उबाल लिया है। इससे क्या होता है, फूल गोभी का जो एक स्मेल होता है ना, वो बहुत कम हो जाती है। मैं अब एक कढ़ाई लिया है और उसमें थोड़ा सा तेल डाल रही हूँ। फिर इसमें मैं गोभी को फ्राई करने के लिए डाल रही हूँ। इसे अब हाई फ्लेम पे दो से तीन मिनट तक फ्राई करना है। जब इसमें ऐसा कलर आने लगे तब इसे निकाल लेना है। फूल गोभी ऐसे फ्राई करके ग्रेवी में डालने से इसका टेस्ट और ज़्यादा अच्छी आती है। ग्रेवी का बेस बनाने के लिए मैं मिक्सी जार में दो टेबलस्पून टूटे हुए काजू डाल रही हूँ। अब चाहे तो साबुत काजू भी ले सकते हैं। फिर मैं इसमें दो टेबलस्पून पॉपी सीड्स यानी कि खसखस डाल रही हूँ। अब मैं इसमें दो हरी मिर्ची ऐड कर रही हूँ। अब सब कुछ ऐसे सूखा पीस लेना है। पीसने के बाद ये कुछ ऐसा दिखेगा। काजू ज़्यादा देर मिक्सी में चलाने से थोड़ा ऑयल रिलीज़ होती है तो ये पेस्ट ऐसा पहले चिपचिपा बनती है। इस स्टेज पे इसमें थोड़ा सा पानी डाल के फिर से आपको पीसना है ताकि इसका एक स्मूथ पेस्ट रेडी हो जाए। इस प्रोसेस से आपको काजू और खसखस का ऐसे एक स्मूथ पेस्ट इंस्टेंटली मिल जाएगी। पहले से आपको इसे भिगो के रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जिस कढ़ाई पे मैं फूल गोभी फ्राई की थी, उसी कढ़ाई पे मैं चार टेबलस्पून तेल और एक टीस्पून घी ऐड कर रही हूँ। घी मैं फ्लेवर के लिए ऐड कर रही हूँ, अब चाहे तो इसे स्किप कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा घी डालने से ग्रेवी में बहुत बढ़िया टेस्ट आती है। इसमें अब मैं चार छोटी इलायची, पाँच लौंग, दो स्टिक दालचीनी के और एक तेजपत्ता डाल रही हूँ। मसाले फ्राई होके जब खुशबू निकले तब इसमें डेढ़ टीस्पून अदरक का पेस्ट डालें और दो मिनट के लिए फ्राई कर ले। ये प्रोसेस होगी लो टू मीडियम फ्लेम पे। अदरक जब फ्राई हो जाए तब इसमें काजू और खसखस का जो पेस्ट बनाए थे उसे डाल देना है। फिर इसे दो मिनट के लिए भून लेना है। जब इसमें से खुशबू निकले तब इसमें तीन टेबलस्पून फेंटे हुए दही डाल देना है। इस स्टेज पे गैस का फ्लेम लो रखें, नहीं तो दही फट सकती है। फिर इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड किया है। जो काजू और खसखस का पेस्ट मिक्सी में था उसी में ही थोड़ा सा पानी डाल के मैं ऐड कर दिया है। अब सब कुछ अच्छे से मिक्स करके थोड़ा सा पका लेना है। मसाले में मैं डाल रही हूँ एक teaspoon Kashmiri red chilli powder, half teaspoon black pepper powder और स्वाद अनुसार नमक। और दही का खट्टापन बैलेंस करने के लिए मैं डाल रही हूँ एक टीस्पून चीनी, लेकिन चीनी डालना बिल्कुल ऑप्शनल है। सारे मसाले को ग्रेवी के साथ अच्छी तरह से मिला देना है। मसाले का कच्चापन जाने तक इसे पकाना है।
चार से पाँच मिनट के बाद अब देखेंगे कि ग्रेवी से तेल अलग हो गई है, इसका मतलब मसाले अच्छे से पक चुकी है। अब इसमें मैं फ्राई किए हुए गोभी और हरा मटर डाल दूँगी और सब कुछ अच्छे से ग्रेवी के साथ मिक्स करके इसे मैं थोड़ी देर भूनूँगी। फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना और मेरे चैनल सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपके एक लाइक और एक सब्सक्राइब मेरे लिए बहुत कीमती है। अच्छे से जब ये भुन जाए तब इसमें 300 ml गुनगुना पानी ऐड करना है। एक बार सब कुछ अच्छे से मिक्स करके इसे ढक दे और मीडियम फ्लेम पे गोभी को अच्छे से पकने दे। पाँच से छः मिनट के बाद मैं गोभी को चेक कर रही हूँ। गोभी अब ऑलमोस्ट पक चुकी है। अब मैं इसमें दो टेबलस्पून फ्रेश क्रीम डाल रही हूँ। क्रीम डालने से ग्रेवी का टेक्सचर और ज़्यादा क्रीमी बन जाएगी। आप चाहे तो दूध की ताज़ा मलाई भी इसमें ऐड कर सकते हैं। अब मैं इसमें फ्रेशली कटे हुए धनिया पत्ता डाल रही हूँ। इस स्टेज पे फ्लेम बिल्कुल हाई कर दे ताकि ग्रेवी का कंसिस्टेंसी थोड़ा सा थिक बन जाए। ग्रेवी अब थोड़ी सी गाढ़ी बन चुकी है तो मैं इसमें हाफ़ टी स्पून भुने हुए ज़ीरा पाउडर और हाफ़ टी स्पून गरम मसाला पाउडर ऐड कर रही हूँ। अब सब कुछ अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। अब हमारा गोभी मटर बिल्कुल रेडी हो चुकी है। मैं अब इसे गर्मा गर्म सर्व कर रही हूँ। इसे अब रोटी, पराठे, पुलाव के साथ इंजॉय कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप ये रेसिपी ट्राई करते हैं तो मुझे कमेंट पे ज़रूर बताना आपको ये कैसा लगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं और एक नए रेसिपी के साथ।